So welcome back guys, बहुत बहुत स्वागत है आपका इंडिया के largest number one education platform Unacademy पर। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब बहुत अच्छे होंगे। जैन साथियों नमस्कार सभी के लिए, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। बहुत बढ़िया शानदार क्लास आज होने वाली है आप सभी के लिए। कौन कौन बच्चे लाइव आ चुके हैं? जी हाँ, कोई दिक्कत नहीं है जी, क्लास शुरू हो चुकी है। नियंत्रण की हम बात कर रहे थे, हमने नियंत्रण यानी कि कंट्रोल देख लिया था। कंट्रोल में हमने डेफिनेशन देख ली थी, ठीक है। अब नियंत्रण की बहुत ही शानदार शानदार परिभाषाएं हमने कल देखी थी। जिनने कल का लेक्चर नहीं देखा हो बेटा देख लेना, क्योंकि हमने जॉर्ज एटेरी के अनुसार, फिलिप कोटलर के अनुसार, बिली ईगॉज के अनुसार सारी परिभाषाएं देखी थी और प्रबंधन का कुछ कंसेप्ट देखा था। छोटा सा पोर्शन, छोटा सा पोर्शन नियंत्रण का रह गया था, छोटा सा पोर्शन नियंत्रण का रह गया था, उसको हम कवर करेंगे और फिर आज देखेंगे क्या नेतृत्व। जी हाँ दोस्तों, आज का टॉपिक जो रहेगा नेतृत्व का रहेगा। तो प्लीज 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 वीडियो को शेयर कर दीजिए। चलिए क्लास, बिल्कुल हमने देखा था उद्देश्य, भैया नियंत्रण का उद्देश्य क्या है, नियंत्रण का उद्देश्य क्या था, तो हम क्या कर सकते हैं, सुधारात्मक उपायों की जानकारी, क्या सुधारात्मक उपायों की जानकारी, लक्ष्यों की जानकारी, साधनों की जानकारी, निष्पादन की प्रगति, बाधाओं और कठिनाइयों का पता लगाना, पूर्ण किए गए कार्यों की जानकारी, ये हमने कल देख लिया था। तो जो बच्चे लेट हैं बेटा एक बार वीडियो को शेयर कर दे, लोगों तक पहुंचा दें जल्दी, ठीक है। फिर हम क्लास शुरू कर रहे हैं। जिनने पुरानी क्लास नहीं देखी है, general management by Dinesh Thakur search कर लीजिए, बहुत सारी पुरानी क्लासेस हमने दे रखी हैं। चलिए मैंने शेयर कर दिया, आप भी शेयर कर दो। अच्छा, एक खास अनाउंसमेंट बेटा सभी के लिए, अभी अनअकैडमी पर दो ऑफर चल रहे हैं, वो भी एक साथ। जी हाँ, अनअकैडमी पर अभी दो ऑफर चल रहे हैं, वो भी एक साथ। 20% तो आपको ऑफ मिल रहा है और साथ में एक साल का Subscription लेने पे तीन महीने फ्री और दो साल का Subscription लेने पर छह महीने फ्री मिल रहा है, यानी कि सिक्स मंथ आपको फायदा है, साथ साथ बीस परसेंट हाइक भी है। ऐसा ऑफर कभी नहीं मिलेगा। लेकिन अनअकैडमी पर अगर आपको ऑफर चाहिए है तो कोड आपको DTLIVE ही लगाना पड़ेगा। क्या लगाना पड़ेगा बेटा? DTLIVE लगाना पड़ेगा। चलिए क्लास शुरू कर दें। चलिए साहब, good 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 good. नियंत्रण का महत्व क्या है? नियंत्रण से लिखो भैया, नियंत्रण का महत्व क्या है? नियंत्रण से संगठन में अनुशासन कायम रहता है। नियंत्रण से संगठन में अनुशासन कायम रहता है, कहो। नियंत्रण के फलस्वरूप कार्यकुशलता बढ़ती है, कहो। नियंत्रण के फलस्वरूप कार्यकुशलता बढ़ती है, जी हाँ बिल्कुल बढ़ती है। नियंत्रण से अपव्यय रोका जा सकता है, बिल्कुल रोका जा सकता है। नियंत्रण नेतृत्व में सहायक है। प्रभावपूर्ण नियंत्रण व्यवस्था में भ्रष्टाचार, अनैतिकता और आचरण तथा चोरी के रोक लगाई जा सकती है, यानी कि हमें नुकसान से बचा सकते हैं। ठीक है बेटा, चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। नियंत्रण कर्मचारियों का मनोबल कायम रखता है, बढ़ने से भी बढ़ाने में भी सहायक होता है। नियंत्रण अभिप्रेरणा का साधन है। नियंत्रण समन्वय स्थापित करने में सहायक होता है। भावी नियोजन में सहायक होता है। तो ये हम आपको इसलिए जल्दी जल्दी बता रहा हूं बेटा क्योंकि कल मैंने इसको बता दिया है। अब बात करेंगे हम आज की, अब बात करेंगे हम आज की। निर्देशन के तत्व क्या हैं? निर्देशन नहीं, नियंत्रण के तत्व क्या हैं? मात्रात्मक मानकों का निर्धारण करना। मात्रात्मक का मतलब होता है कि क्वांटिटिव, क्या क्वांटिटिव, जिसे मेजर किया जा सके, जिसे मापा जा सके, वो मात्रात्मक होता है। मात्रात्मक मानकों का निर्धारण करना, बाह्य घटकों पर नियंत्रण नहीं कर पाना या सीमित नियंत्रण कर पाना, कर्मचारियों का विरोध या खर्चीलापन। तो इसको हम ऐसा देखते हैं कि ओ my God, oh my God, sorry, क्षमा चाहता हूं, मैंने आपको निर्देशन के उद्देश्य संबंधी सिद्धांत भी बता दिए थे, ठीक है, और मैंने आपको ये समझा दिया था, कल हो गया है ये, सॉरी सॉरी सॉरी, आधुनिक विधियां हो गई थी, महत्वपूर्ण तथ्य हम पढ़ रहे थे, कुछ एमसीक्यूज भी कर लेते हैं, फिर नई पीपीटी की तरफ चलेंगे, ठीक है। क्वेश्चन का आंसर लगाओ बेटा जी, तो हम कर चुके थे, सॉरी, ये कल की क्लास में हम कर चुके थे, ठीक है, ओके डन।
अच्छा, कुछ लोग बोल रहे हैं सर कि ये देखो, ये मैंने कल पढ़ाया था, ये मैंने कल पढ़ाया था, इसलिए टेंशन ना लो बेटा। ये मैंने कल पढ़ाया था, ये मैंने कल पढ़ाया था। नियंत्रण प्रबंध प्रक्रिया का कार्य क्या है? तो प्राथमिक है, द्वितीयक, तृतीयक या अंतिम? तो अंतिम कार्य है। नियंत्रण प्रबंध प्रक्रिया का अंतिम कार्य है। नियंत्रण संबंधित है परिणाम से, कार्य से, प्रयास से या ऑल ऑफ द अबव से। तो नियंत्रण है परिणाम से, नियंत्रण है परिणाम से। नियोजन का, नियोजन तथा नियंत्रण क्या है? पूर्णतः अलग है, विपरीत है। नियंत्रण नियोजन एक समान है या एक दूसरे के पूरक है? तो बिल्कुल समझ में आ रहा होगा आपको, एक दूसरे के पूरक हैं। बहुत बढ़िया, एक नफा आंसर आ रहा है साहब यहाँ पर। अब हम बात करते हैं आज के आनंद की। अच्छा, नियंत्रण प्रक्रिया है नकारात्मक, ऋणात्मक, सुधारात्मक या कोई नहीं। तो नियंत्रण से हम सुधार कर सकते हैं, नियंत्रण से हम सुधार कर सकते हैं, जो गलतियां हो रही होंगी उसको ठीक कर सकते हैं। नियंत्रण सुधारात्मक है। नियंत्रण प्रक्रिया का प्रथम चरण बजट बनाना है, मापन निर्धारण है, निष्पादन मूल्यांकन, विचलनों का पता लगाना। अब बजट ही बनाएंगे? नहीं बनाएंगे। प्रमाप निर्धारित करना, प्रमाप देखो बजट के पहले ही प्रमाप निर्धारित करना। ओके, नियंत्रण प्रक्रिया का प्रथम चरण है, पहले प्रमाप निर्धारित करेंगे, मेजरमेंट, उसके बाद बजट, फिर निष्पादन मूल्यांकन और फिर विचलनों का पता लगाना। ठीक है, बी बहुत अच्छा आशुतोष जी, एक नंबर आंसर लगा रहे हो। चलिए, नियंत्रण का उद्देश्य है, नियंत्रण का उद्देश्य है उत्पादन का अनुमान लगाना, वित्तीय साधनों का प्रबंधन करना, वास्तविक निष्पादन की जांच या ऑल ऑफ द अबव। कोई बताएगा? नियंत्रण का वित्तीय साधन वास्तविक निष्पादन की जांच करना। देखो मुझे लग रहा है कि वास्तविक निष्पादन की जांच करना सी ज्यादा सटीक आंसर है। और वो भी क्यों है? क्योंकि उत्पादन का अनुमान हम नियंत्रण से नहीं लगाते हैं। हम ये देखते हैं कि जो हमने तय किया था, जो हमने तय किया था और जो हो रहा है, तो वास्तविक निष्पादन की जांच करना सही आंसर है। वास्तविक निष्पादन की जांच करना सही आंसर है। सी इधर भैया लाइक कम दिख रहा है, बच्चे ज्यादा लाइक कम, बच्चे ज्यादा लाइक कम, गलत बात। चलिए अब बात करते हैं आज के नया टॉपिक की। आज का टॉपिक क्या है भैया? आज का टॉपिक क्या है? आज का टॉपिक क्या है? आज का टॉपिक है नेतृत्व। क्या है बेटा? नेतृत्व की अवधारणा, शैलियां एवं सिद्धांत। नेतृत्व की अवधारणा, शैलियां एवं सिद्धांत। चलो भैया शुरू हो जाओ नोट करने के लिए, लिखो फटाफट फटाफट। नेतृत्व की, नेतृत्व की अवधारणा। अच्छा भैया, नेतृत्व की अवधारणा, तो नेतृत्व की कुछ परिभाषाएं हैं, लिखो। मूने तथा, मूने तथा रेले के अनुसार, मूने तथा रेले के अनुसार प्रक्रिया में प्रवेश करने पर अधिकारी वर्ग जो स्वरूप धारण करता है उसे नेतृत्व कहते हैं। अब देखो हमने किया क्या, हमने अधिकारियों की नियुक्ति कर दी, काम हो गया जो भी है। तो प्रक्रिया में प्रवेश करने पर अधिकारी वर्ग जो स्वरूप धारण करता है उसे क्या कहते हैं? नेतृत्व कहते हैं। बहुत बढ़िया बात बताई सर आपने। जब हमने काम स्टार्ट कर दिया और अधिकारियों को काम दिया तो अधिकारी क्या कर रहेंगे? कुछ ना कुछ किसी के ऊपर कंट्रोल रखना, उसको निर्देश देना, डायरेक्शन देना, तो ये तो नेतृत्व कहलाता है। मूने तथा रिले के अनुसार, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। एल्विन गोल्डनर, क्या? एल्विन गोल्डनर के अनुसार नेता एक समूह का सदस्य होता है। नेता एक समूह का सदस्य होता है जिसे एक निश्चित पद पर प्रदान किया जाता है और वह प्राप्त पद के अनुरूप व्यवहार प्रदर्शित करता है, और जो व्यवहार करता है वही तो नेतृत्व है।
हुआ क्या भैया? नेतृत्व करने का मतलब होता है कि बहुत सारे समूह के ऊपर लीडरशिप करना। और लीडरशिप में क्या हो गया? नेता एक समूह का सदस्य होता है भैया, होता है, है वो सदस्य का समूह जिसे एक निश्चित पद प्रदान किया जाता है, उसे हमने क्या बना दिया? जैसे कि भैया पांच लोग हैं, पांच लोग में से एक को बना दो मॉनिटर। क्या बना दो? मॉनिटर बना दो। और जो मॉनिटर होगा उसे पद मिल गया मॉनिटर का, और जो पद मिला है तो वो क्या करेगा? आपको कंट्रोल द कंट्रोल. तो क्या करेगा बेटा? कंट्रोल करेगा, और उसके बाद नेतृत्व करेगा, आपके ऊपर राज करेगा। उसे क्या बोलते हैं? नेतृत्व की परिभाषा किसने दी भैया? गोल्डनर ने, एल्विन गोल्डनर ने दी है। रॉबर्ट एप्लेबी ने कुछ कहा है। रॉबर्ट एप्लेबी नेतृत्व निर्देशन का साधन है, अधीनस्थों को विश्वास एवं इच्छा शक्ति पूर्वक समूह आदर्शों के लिए कार्य को प्रेरित करने की योग्यता है। अब देखो, नेतृत्व करने वाले व्यक्ति से अगर लोग चिढ़ जाएं, नेतृत्व करने वाले को व्यक्ति लोग पसंद ना करें, तो काय का नेतृत्व? तो नेतृत्व कैसा होना चाहिए? नेतृत्व होना चाहिए कैसा? जो अपने अधीनस्थ नीचे करने कर्मचारियों को विश्वास में ले, इच्छा शक्ति पूर्व समूह आदर्शों के लिए कार्य से प्रेरित करने की योग्यता रखता हो, उसे बोलते हैं क्या? उसे बोलते हैं क्या? बिल्कुल बोलते हैं, क्या बोलते हैं बेटा? उसे बोलते हैं नेतृत्व। नेतृत्व करने वाला व्यक्ति जो है, नेतृत्व करने वाला व्यक्ति जो है अधीनस्थों को विश्वास एवं इच्छा शक्ति पूर्वक समूह आदर्शों के लिए कार्य करने के लिए प्रेरित करता है। बहुत अच्छे, ठीक है, एक नंबर। आगे बढ़ते हैं। जॉर्ज आर टेरी के अनुसार नेतृत्व लोगों को प्रभावित करने की एक प्रक्रिया है। क्या लिखो भैया, पढ़ लो चाहे कहीं से। अरे बहुत बढ़िया डिम्पल शर्मा जी। नेतृत्व लोगों को प्रभावित करने की एक प्रक्रिया है जिससे वैस्परिक उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए इच्छापूर्ण प्रयास किए जाते हैं। इसमें सीधी सीधी बात है कि नेतृत्व क्या है, लोगों को प्रभावित करने की एक प्रक्रिया है जिसमें जिसमें उद्देश्यों को, जो हमने वैस्परिक मतलब कि जो हमने उद्देश्य बनाए थे, जो उद्देश्य हमने बनाए थे उनको पूर्ण करने की प्रक्रिया या प्राप्त करने की इच्छा पूर्वक प्रयास किया जाता है, यह नेतृत्व है। तो नेतृत्व लोगों को प्रभावित करने की प्रक्रिया है। कहो हो सर, नियंत्रण का क्या, नियंत्रण का संबंध किससे हो, मतलब नियंत्रण का संबंध कैसे हुआ कुछ। चलो भाई, कुंडज एवं ओ डेनेल, कुंडज एवं ओ डोनेल नेतृत्व लोगों को प्रभावित करने की प्रक्रिया है ताकि वो समूह के लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए। देखो एक ही बात है, एक ही बात है, अलग तरीके से घुमा के बोल दिया।
नेतृत्व लोगों को प्रभावित करने की प्रक्रिया है, नेतृत्व लोगों को प्रभावित करने की प्रक्रिया है ताकि वे समूह लक्ष्यों को प्राप्त करने की दिशा में इच्छापूर्वक, इच्छापूर्वक जरूरी है। यहां पर नेतृत्व में अगर मनमार के काम करने की बारी आए तो कोई काम का नहीं है। नेतृत्व ऐसा होना चाहिए कि लोग इच्छा से अपना काम करें। तो डेनियल ने कहा है नेतृत्व लोगों को प्राप्त करने की प्रक्रिया है, हम मानते हैं, लेकिन ऐसा कि वो लक्ष्य की प्राप्ति के लिए खुद इच्छा पूर्वक लक्ष्य को प्राप्त करने की तरफ बढ़ रहे हों। ठीक है सोनू कुशवाहा जी, बहुत जल्द क्लास खत्म ही हो जाएगी और आप बस राइटिंग, राइटिंग को टेंशन, भैया देखो राइटिंग अभी चेंज नहीं कर सकता मैं चलती क्लास में, लेकिन अगली बार ध्यान रखूंगा आपकी भावनाओं का, राइटिंग चेंज कर लूंगा। ठीक है, अभी आप कोशिश करें जो मैं बोल रहा हूं उस पर ध्यान से सुने। मजा आ रहा हो तो वाई लगा दीजिए बेटा, मजा आ रहा हो तो वाई लगा दीजिए फटाफट फटाफट फास्ट। कुंट्ज और डेनियल ने क्या कहा है, नेतृत्व लोगों को प्रभावित करने की प्रक्रिया है ताकि वे समूह के लक्ष्यों को प्राप्त करने की दिशा में इच्छापूर्वक तरीके से आगे बढ़ सकें। क्या कर सके, आगे बढ़ सके। ठीक है साहब, नेतृत्व के सिद्धांत लिखो भैया, नेतृत्व के सिद्धांत लिखो, वाई लगा रहे सबके सब। अब ध्यान समझना, देखो नेतृत्व का गुण मूलक सिद्धांत, कौन सा गुण मूलक सिद्धांत, नेतृत्व का व्यवहारवादी सिद्धांत, कैनी बॉयज तथा का नेतृत्व सिद्धांत, नेतृत्व की परिस्थित्यात्मक सिद्धांत। अब देखो भाई ये चार चीजें क्या है। ठीक है, आप टेलीग्राम ग्रुप जो है Dinesh Thakur अनअकैडमी ज्वाइन कर लीजिए, वहां पर आपको ये सब मिलने वाला है। ठीक है, नेतृत्व का गुण मूलक सिद्धांत, नेतृत्व का व्यवहारवादी सिद्धांत, टिन्नी बॉय का स्मिथ का नेतृत्व सिद्धांत, नेतृत्व की परिस्थित्यात्मक सिद्धांत। नेतृत्व के कार्य नियोजन व निर्देशन, अभिप्रेरणा व समन्वय, सूचना व तकनीकी सहायता प्रदान करना, पुरस्कार व दंड की व्यवस्था करना। अच्छा, नेतृत्व का कार्य क्या है? सबसे पहले नियोजन व निर्देशन को कंबाइंड कर दो तो नेतृत्व बन जाता है। अभिप्रेरणा व समन्वय को कंबाइंड कर दो तो नेतृत्व बन जाता है। और नेतृत्व का कार्य यह है कि लोगों को मोटिवेट करें। हाँ, नेतृत्व का मतलब होता है कि आप ऐसे राजा बनो कि आपकी प्रजा खुशी खुशी, तो भैया अभिप्रेरणा उसी के अंदर तो आएगा। और समन्वय, तो अभिप्रेरणा और समन्वय, अब जो अगर नेतृत्व कर रहे हो तो सबको संभालना भी आना चाहिए, नेतृत्व कर रहे हो तो आपको संभालना भी आना चाहिए। तो अभिप्रेरणा व समन्वय ये इसके कार्य है। नियोजन, भैया नेतृत्व कर रहे हो तो प्लानिंग तो करोगे ना, करोगे भैया, और निर्देशन भी करोगे, तो ये दो चीजें हो गई।
लिखो भैया, नमस्ते सर जी, नमस्ते। सूचना व तकनीकी सहायता प्रदान करना, ये भी नेतृत्व कार्य है। पुरस्कार व दंड, अच्छा पुरस्कार व दंड को मैं समझा देता हूं। पुरस्कार व दंड का मतलब होता है कि जो अच्छा करे उसे बोलो शाबाश। भैया देखो जो मेरी क्लास देख रहा है उसको दो करोड़ रुपए की शाबाशी, तो मैंने बोला शाबाश, आपको क्या कर रहा हूं, मोटिवेट कर रहा हूं। जो आंसर सही देगा उसे दो करोड़ रुपए की शाबाशी, तो क्या होगा, लोग मोटिवेट हो रहे हैं, तो पुरस्कार दे रहे हैं हम किसी चीज को। और दंड की बात करें, अगर कोई गलती करे तो उसे दंड देने देना भी नेतृत्व का ही काम है। तो पुरस्कार और दंड देने से क्या होता है, लोग पुरस्कार करने से भी अच्छा काम करते हैं। पुरस्कार दोगे तो भी अच्छा काम करेंगे, दंड दोगे तो भी अच्छा काम करेंगे, लेकिन पुरस्कार देना सकारात्मक नेतृत्व है, दंड देना नकारात्मक नेतृत्व है। लिख लो, ठीक है भाई, काम तो दोनों में होगा, पुरस्कार दोगे तो भी काम होगा, दंड दोगे तो भी काम होगा। पुरस्कार दोगे तो ज्यादा जल्दी अच्छा काम होगा, दंड दोगे लेकिन हाँ गलती करो दंड तो देनी पड़ेगा, अब क्या कर सकते हैं। तो ये भी इसका एक पैटर्न है बेटा। जिनने स्टेटस पे नहीं लगाया है उनको पटवारी बनने में थोड़ी मेहनत ज्यादा करनी पड़ेगी, और जिनने स्टेटस लगाया है वो इस बार पटवारी बनेंगे 99.9%, ठीक है। तो बेटा लगा लो स्टेटस पे, जाओ, कृपा बनी रहेगी, स्टेटस लगा लो बेटा जल्दी। स्वास्थ्यप्रद वातावरण का निर्माण, देखो कितनी अच्छी बात कही है। नेतृत्व का कार्य क्या है, नेतृत्व का कार्य क्या है, लिखो। स्वास्थ्यप्रद नेतृत्व का वातावरण का निर्माण। स्वास्थ्यप्रद मतलब हेल्दी वातावरण, मतलब इन्वायरमेंट। अगर नेतृत्व अच्छा है तो लोग हंसी खुशी। तो स्वास्थ्यप्रद वातावरण का निर्माण सदस्यों की पदोन्नति तथा विकास में सहायक होता है। तो नेतृत्व क्या करता है, स्वास्थ्यप्रद वातावरण निर्माण सदस्यों की पदोन्नति और विकास के लिए भी कार्य करता है, और जो निचले स्तर के अधीनस्थ हैं उनको सहयोग प्राप्त करना, आदर्श प्रस्तुत करना। क्या करना, आदर्श प्रस्तुत करना। तो इतनी बातें हमने कर ली कि नेतृत्व का कार्य क्या हो गया भैया, नेतृत्व का कार्य हो गया नियोजन, निर्देशन, अभिप्रेरणा, समन्वय, सूचना तकनीकी सहायता प्रदान करना, पुरस्कार दंड की सहायता करना, स्वास्थ्यप्रद वातावरण निर्माण करना, अधीनस्थों का सहयोग प्राप्त करना, आदर्श प्रस्तुत करना। और क्या चाहिए भाई, हरी चटनी से काम नहीं चलेगा सर जी, नहीं लाल खानी पड़ेगी कल, तो कल लाल खानी पड़ेगी चटनी। अनअकैडमी पर Subscription लेते समय या फ्री क्लास भी लेना हो तो DTLIVE कोड लगाइएगा बेटा। रोज शाम को आठ बज के दस मिनट पर फ्री टेस्ट सीरीज लगाता हूं मैं। अनअकैडमी पर आपको आना है, DTLIVE कोड लगाना है, ठीक है। आकृति कर दी कि लाल मुंह काय बन रहा हो, बंदरों भाई लाल मुंह काय बना रही।
मत बताइए कोई। कंट्रोल क्या है, है? कंट्रोल का संबंध काय से है? कंट्रोल का संबंध काय से? क्वेश्चन थोड़ा समझ नहीं पड़ रहा आकृति खरे जी। मिलेंगे अपन आगे। पाठक सर आप एक काम करो, यहां आए हो ना उधर चले जाओ पीछे साइड। नेतृत्व के महत्व, सामूहिक प्रयासों की प्रेरणा, संगठन संरचना तथा नियोजन की अपूर्णताओं की पूर्ति। ठीक है, तो नेतृत्व का महत्व देखो भैया, सामूहिक प्रयास करने के लिए प्रेरणा जागृत होती है, सामूहिक प्रयासों की प्रेरणा, संगठन संरचना तथा नियोजन की अपूर्णताओं की पूर्ति, संगठन संरचना तथा नियोजन की अपूर्णताओं की पूर्ति, सामाजिक, सांस्कृतिक एवं तकनीकी परिवर्तनों का सामना करना। क्या? सामाजिक, सांस्कृतिक एवं तकनीकी परिवर्तन का सामना करना, अनौपचारिक नेतृत्व के प्रभाव को रोकना, सहयोग में वृद्धि, सहयोग में वृद्धि, सहयोग में वृद्धि, सहयोग में वृद्धि, सहयोग में वृद्धि। नेतृत्व सिद्धांत इस बात की व्याख्या है कि कुछ लोग कैसे और क्यों नेता बनते हैं। नेतृत्व सिद्धांत इस बात की व्याख्या है कि कुछ लोग कैसे और क्यों नेता बनते हैं। तो ये एक बड़ा पॉइंट है, लिख लो बेटा, काम आ जाएगा। सहयोग में वृद्धि तो <laughs> करता है, होता है। अब देखो, जो बच्चे लेट आए होंगे ना मेरी क्लास में, उनको हो सकता है कुछ चीज समझ में नहीं आ रही हो, तो ध्यान रखना, general management by Dinesh Thakur search कीजिए और पुरानी क्लास, सबसे पहली क्लास देखकर आओ, सोलहवीं क्लास है, सिक्सटीन नंबर की है, तो पुरानी क्लास लेकर आओ। ठीक है, नेतृत्व सिद्धांत इस बात की व्याख्या है कि कुछ लोग कैसे और क्यों नेता बनते हैं। समव्यवहारिक नेतृत्व में अनुयायियों यानी कि छात्रों छात्रों को मुख्य रूप से अपने स्वयं के हित के लिए अपील करने के माध्यम से प्रेरित और निर्देशित करना शामिल।
ठीक, चलो भाई आगे बढ़े। संख्या व्यवहारिक नेतृत्व या संख्या व्यवहारिक प्रबंधन नेतृत्व की एक शैली का हिस्सा है जो पर्यवेक्षण, संगठन और प्रदर्शन पर केंद्रित है। ये तीसरा पॉइंट है। एक्चुअली यहाँ पर एक गड़बड़ ये हो गई है, ये चौथा पॉइंट यहाँ से स्टार्ट है और गलती से यहाँ लिख गया है। अब क्या बोला भैया, संख्या व्यवहारिक नेतृत्व या संख्या व्यवहारिक प्रबंधन नेतृत्व की एक शैली है। क्या है? नेतृत्व की एक शैली है जो पर्यवेक्षण, संगठन और प्रदर्शन पर केंद्रित होता है। पर्यवेक्षण, संगठन और प्रदर्शन पर केंद्रित होता है। लिखते जाओ। जॉन मैक्सवेल के अनुसार पद, अनुमति, उत्पादन, लोक विकास और शिखर नेतृत्व के स्तर हैं। बहुत अच्छी बात कर दी सर आपने तो। कोई आया था मिलने आपसे अभी? अच्छा
स्टूडेंट है उसका।
चलो भाई आगे बढ़ते हैं।
सब खुशी है।
संरचनात्मक नेता संरचना, रणनीति, पर्यावरण, क्रियान्वयन, प्रयोग और अनुकूलन पर ध्यान केंद्रित करते हैं। संरचनात्मक नेता जो होते हैं संरचना, रणनीति, पर्यावरण सब पर ध्यान केंद्रित करते हैं। तो होगी कल, कल का प्लान, कल तो चलना है, तो संडे का कर दो, संडे का डाल दो ना, संडे वो डाल दो कि भाई संडे को रीजनिंग की तीन टाइम बता देना जरूर से, ताकि आज तो ठीक है कल ही पता चल जाए बच्चों को, दो बार डाल देना। नहीं ऑफलाइन, संडे को ऑफलाइन लेना तो तीन घंटे, हाँ चार घंटे, तो दस बजे कर दो। ये कि अपना वो सिलेबस आगे बढ़ जाए, तो ध्यान रखना रिवीजन इतने कराना है जो एक आध घंटे में हो जाए। वो तो होगा भी तो हम चले जाएंगे, आप कर लेना, करना तो पड़ेगा। और ये ध्यान रखना कि मैं क्या बोला हूँ, क्लास आगे बढ़ जाए ऐसा करना, वो वाली बच्चों बोला आना ही है, मतलब ये मैं बोला समय नहीं है बेटा, ताकि उनको ये ना लगे कि नहीं ये तो हम कराएंगे बाद में सोमवार मंगलवार को, मतलब उनको तो आगे बढ़ाओ सिलेबस। मैथ का ख़त्म सर हो जाना चाहिए बहुत जल्दी, छब्बीस जनवरी के पहले। और क्या, एक महीने तो हो गया ना, नहीं हुआ ऐसा हुआ है क्या? हाँ तो मतलब आप दो महीने के अंदर, मतलब जनवरी लास्ट लास्ट तक करो। अरे तो आप भी ऐसा करो ना, आप भी ऐसा करो, एक आध दिन तीन घंटे चार घंटे।
मेरे सर मेरा।
नहीं वो है तो ये जैसे सर कर रहे हैं ना, आप भी जैसे सर की लग रही है तो मैथ्स की भी लगा दो एक आध दिन तीन घंटे चार घंटे की, जल्दी हो जाएगा सिलेबस आपको, जो लेट जाएगा।
जो आप जो बोल रहे हो जनवरी या फरवरी के फर्स्ट वीक में खत्म हो जाएगा।
हाँ क्योंकि आपको फ्री होकर दूसरे का भी वो काम करना है ना ऐसा। अच्छा इसका क्यों सर?
नहीं तो मैं इधर से फ्री हो रहा हूँ। संडे सैटरडे चेक करा।
चलिए भैया, नेतृत्व के आकस्मिक सिद्धांत किसी नेता की प्रभावशीलता इस बात पर निर्भर करती है कि उनकी नेतृत्व शैली किसी विशेष स्थिति एवं किसी विशेष स्थिति में अनुकूल है या नहीं। तो चलो भाई, ये तो अपने हो गए रोचक तत्व। अब बात कर लेते हैं एक नया टॉपिक, एक नया टॉपिक, एक नया टॉपिक। नेतृत्व में ज्यादा क्वेश्चन नहीं बनते बेटा, ध्यान रखना। नेतृत्व का मैंने जो बताया वही है। एक टॉपिक और है नियुक्तिकरण या स्टाफिंग। लिखो नियुक्तिकरण या स्टाफिंग। और अनअकैडमी पर Subscription लेते समय कोड क्या लगाओगे? कोड क्या लगाओगे बेटा? DTLIVE. चलिए अभी अपन अभी अपन टेस्ट देने चलेंगे अनअकैडमी पर। अनअकैडमी लर्निंग ऐप इंस्टॉल कर ली हो तो बस वहां पे नाम सर्च करना है Dinesh Thakur, मुझे फॉलो कर लो, बस हो जाएगा आपका काम। चलिए नियुक्तिकरण या स्टाफिंग। नियुक्तिकरण मतलब क्या है? संगठन में स्थापित विभिन्न पदों पर पद के महत्व के अनुसार योग्य व्यक्तियों की नियुक्ति करना।
हाँ।
भैया जो मैनेजर बनने लायक हो मैनेजर बना दो, जो एम्प्लॉय बन, एम्प्लॉय बना दो, जो जो भी काम के लायक हो। तो विभिन्न पदों पर, अब विभाग में बहुत सारे विभिन्न पद होंगे, उनमें पद के महत्व के अनुसार योग्य व्यक्तियों को नियुक्त करना क्या कहलाता है? स्टाफिंग कहलाता है। एक बात, इससे जन प्रबंधन भी कह सकते हैं, इसे जन प्रबंधन भी कह सकते हैं। नियुक्तिकरण प्रबंधन का सबसे महत्वपूर्ण कार्य है। बोलो क्यों?
हैं, चुटर पुटर खाया उन्होंने, रात को पेट दर्द, बगल वाले ग्रोवर साहब पुदीना ले आए, पेट दर्द छू। तो देखो आपने पूछा तो मैं बता देता हूं कि भैया नियुक्तिकरण प्रबंध का सबसे महत्वपूर्ण कार्य इसलिए है क्योंकि अगर योग्य व्यक्ति स्टाफ में है तो तो काम का है, अयोग्य व्यक्ति कितने ही रख लो काम नहीं होगा। इसलिए क्या करना पड़ेगा, हमको योग्य व्यक्तियों के लिए नियुक्त करने की प्रक्रिया अपनानी पड़ेगी। ठीक है बेटा, जिनने लाइक नहीं किया कर दो यार बेटा, जिनने शेयर नहीं किया कर दो यार। नियुक्तिकरण की परिभाषा है जॉन टेरी ने दी है, डेली ऑर्डर ने दी है, ह्यूथमेनन ने दी है, पैट्रिक ई कोनर ने दी है। तो जॉन टेरी ने क्या दी है लिखो, लिखो, जॉन टेरी बोलते हैं। तो सूत जी महाराज जी कहते हैं कि स्टाफिंग का संबंध संतोषजनक कार्य शक्ति को प्राप्त करने, स्टाफिंग का संबंध संतोषजनक कार्य शक्ति को प्राप्त करने तथा उसे बनाए रखने के लिए होता है। बहुत अच्छी बात कही जॉन टेरी ने। आगे डेली ऑर्डर कहते हैं स्टाफिंग एक प्रकार का अधिशासी प्रकार है जिसमें अधीनस्थ प्रबंधकों की भर्ती, चयन, क्षतिपूर्ति, प्रशिक्षण, पदोन्नति तथा सेवानिवृत्ति आदि शामिल है। तो कहो भाई यहाँ पर दूसरी बात कही है थियो हेमन ने, स्टाफिंग वह कार्य है जिसका संबंध प्रबंधकों की भर्ती, चयन, विकास एवं क्षतिपूर्ति से होता है। कुल मिला के कही बात वही है बट अलग अलग तरीके से कही है। तो एक एक तरीके को सूत जी महाराज जी कहते हैं, देखो एक एक तरीके को समझो ध्यान से। जॉर्ज टेरी कहते हैं कि संतोषजनक कार्य शक्ति को प्राप्त करने, संतोषजनक कार्यशक्ति का मतलब यह है कि ऐसे लोग हायर करो जिनसे काम में आपको अच्छा लगे, जो अच्छा काम कर सकते हो, संतोषजनक कार्यशक्ति को प्राप्त करने के लिए तथा उसे बनाए रखने के लिए जो प्रबंधन किया जाता है उसे नियुक्तिकरण कहते हैं। कहो ये दूसरा क्वेश्चन आता है कि स्टाफिंग अधिशासी प्रकार क्या होता है, तो जिसमें अधीनस्थ प्रबंधकों की भर्ती यानी कि निचले स्तर पर किए जाने वाले लोगों की भर्ती, उनका चयन, चयन प्रक्रिया, क्षतिपूर्ति, प्रशिक्षण, पदोन्नति, ये सारे के सारे काम स्टाफिंग के अंतर्गत आते हैं। ये किसने कहा है? तो ये येल डोडर ने कहा, योडर ने कहा है। लो भाई दो क्वेश्चन हो गए, दो क्वेश्चन हो गए यहां पर। अब बात करते हैं थियो हेमन क्या कहते हैं, जिसका संबंध प्रबंधकों की भर्ती चयन प्रक्रिया से, विकास से, क्षतिपूर्ति से। भैया वही तो कह रहे हैं सब लोग, बार बार एक ही बात कह रहे हैं, बट इनकी जो डेफिनेशन है वो शब्द टू शब्द अक्षर सह आपको याद होनी चाहिए, क्योंकि क्वेश्चन में, एग्जाम में क्वेश्चन इसी तरीके से आता है। चलो साहब, पैट्रिक ई कोनोर ने क्या कहा है, लिखो भैया। स्टाफिंग प्रबंधकों के उस कार्य व दायित्व को कहते हैं, स्टाफिंग प्रबंधकों के उस कार्य या दायित्व को कहते हैं जो संस्था के कार्य संचालन के लिए पर्याप्त मात्रा में प्रबंधकीय और अन्य कर्मचारियों को उपलब्ध कराने, उनका विकास करने तथा उन्हें संस्था में बनाए रखने से संबंध रखता है। क्या बात कर दी सर आपने, बोले हो मजा आ गया आज तो, मजा आ गया तो हो लगा दो बेटा, क्योंकि क्लास खत्म होने वाली है।
ठीक, नियुक्ति प्रबंधन का सतत कार्य है। नियुक्ति प्रबंधन का सतत कार्य है, नियुक्तियां होती रहती हैं, सरकारें आएंगी जाएंगी, लेकिन ये देश बना रहेगा, संगठन बना रहेगा, लोग आते जाते रहेंगे। तो नियुक्ति प्रबंध का सतत कार्य है। स्टाफिंग या नियुक्तिकरण का संबंध मानवीय संसाधन से ही होता है। देखो, मशीनें नियुक्त नहीं की जा सकती, मशीनें नियुक्त नहीं की जाती, नियुक्ति तो केवल स्टाफ की ही होती है, यानी कि ये मानव संसाधन की होती है। किसकी होती है बेटा? मानव संसाधन की होती है। नियुक्तिकरण संगठन की एक प्रक्रिया है। नियुक्तिकरण संगठन की एक प्रक्रिया है। नियुक्तिकरण संगठन की एक प्रक्रिया है। चलो साहब, नियुक्तिकरण नव स्थापित तथा विद्यमान दोनों प्रकार के संगठनों के लिए अनिवार्य होता है। नियुक्तिकरण नव स्थापित तथा विद्यमान दोनों प्रकार के संगठनों के लिए। यार देखो, स्टाफिंग तो चाहे नया बिजनेस खोला हो, नया स्थापित, चाहे नया बिजनेस खोला हो, चाहे पुराना बिजनेस हो जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग कर रहा है, नियुक्तिकरण तो हर जगह होता ही है। प्रबंधकीय कार्य की दृष्टि से नियुक्तिकरण नियोजन तथा संगठन संरचना के बाद की प्रक्रिया होती है। लिख लो। एचआर डिपार्टमेंट का वर्क होता है। गोपाल जी लगता है एमबीए करके आए, कोई बात नहीं, अच्छी बात है, पता होना चाहिए। ठीक है, तो यहां पर एक तरफा माहौल बना हुआ है क्लास का। धन्यवाद आप सभी का। बेटा फटाफट फटाफट वीडियो शेयर कर दो।
रविवार का नहीं लिख रहा हूँ क्योंकि कल क्लास में ही कर लूँगा चर्चा। हम्म?
हैं?
पहले कल क्लास में ही चर्चा कर लूँगा, संडे को सब रेडी होंगे।
तो आपने को क्या, आप तो डाल दो, तो फिर वही बात है कि अगर अपन कल बोलेंगे बच्चों सामने पूछेंगे तो नहीं होगा। करना है तो संडे तो लगती है वहां पे भी।
और तो ठीक, संडे ही
संडे से फायदा ये होता है, महत्व क्या है नियुक्तिकरण का? उपक्रम की सफलता का आधार है। नियुक्तिकरण उपक्रम की सफलता का आधार है, निर्धारित नीति के परिपालन में सहायक है और कार्य संपादन के लिए आवश्यक औद्योगिक विकास में भी सहायक है। बोलो हाउ. बेटा मैंने कहा था आपसे कि 30 क्लासेस लगेंगी मुश्किल से 25 से 30, और आपका मैनेजमेंट कंप्लीट करा दूंगा, उसके बाद मैं आपको एमसीक्यूज भी कराऊंगा, ठीक है। तो बिल्कुल यहां पर आपको तैयार कर देते हैं। श्रम शक्ति का श्रेष्ठतम उपयोग, अभीष्ट ज्ञान तथा कला का संग्रह, रोजगार के अवसरों में वृद्धि, शैक्षणिक प्रगति में सहायक, ये सारे के सारे नियुक्तिकरण या स्टाफिंग के महत्व हैं। तो श्रम शक्ति का श्रेष्ठतम उपयोग है, अच्छा आदमी रखोगे काम करने, अच्छा काम करेगा। अभीष्ट ज्ञान और कला का संग्रह, भैया देखो हम जब इंटरव्यू लेते हैं या किसी को रखते हैं तो हम उसके बारे में जांचते पर रखते हैं, उसे तो बोलते हैं उसमें जो अच्छा ज्ञान होगा, कला होगी, उसी के लिए काम करेंगे। रोजगार के अवसरों में वृद्धि और शैक्षणिक प्रगति में सहायक, रोजगार के अवसरों में वृद्धि और शैक्षणिक प्रगति में सहायक है। ठीक है भाई, बढ़िया, जानदार और शानदार। नियुक्तिकरण की परिभाषा की बात करें तो मानव संसाधन नियोजन या स्टाफिंग प्रक्रिया का पहला कदम होता है। इसका उद्देश्य होता है कि सुनिश्चित करना है, अच्छा उद्देश्य क्या है? सुनिश्चित करना है कि संगठन में कर्मचारियों की आवश्यकता की निरंतर पूर्ति होती रहे। यही तो बात है, कर्मचारी की नियुक्तिकरण का मतलब स्टाफिंग है। ठीक है, ठीक है। तो यहां पर हम बात करते हैं कि जितनी भी अभी की क्लास अब तक हुई है, इसके आगे की बात हम कल करेंगे, क्योंकि अभी आपको अनअकैडमी पर चलना है और वहां पर आपको फ्री टेस्ट सीरीज लगवाने का मौका मिलेगा। तो जय हिंद, जय भारत, आपका दिन शुभ रहे। अच्छा एक चीज बता दूं मैं आपको कि अनअकैडमी की लर्निंग ऐप इंस्टॉल कर लीजिए जिनने नहीं करी है, ठीक है। अनअकैडमी लर्निंग ऐप इंस्टॉल कर लीजिए जिनने नहीं करी है, ठीक है। कर लो भाई फटाफट फटाफट। और अभी बहुत ज़्यादा फायदा बेनिफिट भी मिल रहा है, डिस्काउंट मिल रहा है बीस परसेंट, डिस्काउंट मिल रहा है बीस परसेंट, कहाँ गया गलत, हाँ बीस परसेंट डिस्काउंट मिल रहा है, मैं बता देता हूं आपको। ट्वेंटी परसेंट ऑफ चल रहा है, साथ में छह महीने फ्री भी मिल रहा है। लो अब क्या चाहिए भैया, सोना पे सुहागा। क्या सोने पे सुहागा, इसका मतलब तो तुमको पता ही होगा, सोने पे सुहागा। तो ये भैया बीस परसेंट ऑफ मिल रहा है, साथ में छह महीने फ्री मिल रहा है, यानी कि डबल फायदा, डबल धमाका। तो आप लोग अनअकैडमी पर Subscription लेते समय कोड क्या लगाओगे, DTLIVE लगाओगे। क्या लगाओगे बेटा, D T L I V E, क्या लगाओगे, DTLIVE। ठीक है। So thank you very much, जय हिंद, जय भारत, आपका दिन शुभ हो। चलो हवेली।